लेकिन आपने भी लिखा है कि मैं कौन हूँ, तो उस अब मैं को आप ढूँढने निकले थे, क्या आपको मिला वो मैं कौन हूँ?
आहा, ये तो दुनिया का सबसे मुश्किल, सबसे पुराना वैदिक युगीन प्रश्न है कि मैं कौन हूँ, और तब से अब तक इसका जवाब पाने की कोशिश चल रही है। तमाम फिलासफर्स ने इसका जवाब खोजा, तमाम एक्टर्स ने खोजा, तमाम लेखकों कवियों ने खोजा, सबके अपने अपने इडियोसिंक्रेटिक जवाब हैं, लेकिन कोई भी जवाब सही जवाब नहीं है। इसी पे मैंने एक कविता लिखी थी, आप चाहें तो मैं उसमें से चार पंक्तियां आपको सुनाता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल सुनाए।
एक
आप तो कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं, कुछ भी पढ़ेंगे बेहतरीन है।
देखिए, मैं क्या हूँ, इसके विभिन्न उत्तर हैं, सारे उत्तरों को नहीं पढ़ूंगा, लेकिन कुछ खास उत्तरों को जिनसे आप समझ जाएंगे कि मैं क्या हूँ। रोटी बेल कर उसने तवे पे बिछाई, रोटी बेल कर उसने तवे पे बिछाई, और जिस समय पलट देना था रोटी को, ठीक तभी एक लड़की का फ़ोन आ गया। वो देर तक भूले रहा रोटी को पलटना। मैं वही रोटी हूँ, एक तरफ से कच्ची हूँ, दूसरी तरफ से जली हुई।
क्या बात
और ये अंत होती है कि मैं भगोने से बाहर गिर गई उबलती हुई चाय हूँ, सब्जी काटते समय उंगली पे लगा चाकू का घाव हूँ, वीरेन डंगवाल द्वारा ली गई हल्दीराम भुजिया की कसम हूँ, अरुण कोलटकर की भीगी हुई बही हूँ। मैं ये सब हूँ, मैं ये सब।
क्या बात है,
बचपन का दृश्य है मेरे। उस स्कूल में कोई बेंच नहीं थी, कमरा भी नहीं था विधिवत, इमारत खंडहर थी। बारिश का पानी फर्श पे बिखरा हुआ था और बीच की सूखी जगह पे फटा हुआ टाट बिछाकर बैठे बच्चे हिंदी में पहाड़ा रट रहे थे। सरसराते हुए गुजर जाता है एक डरावना गोजर एक बच्चे की जांघ के पास से। अमर चींटियों के दस्ते में से एक दिल जली चींटी निकर के भीतर घुसती है और काट लेती है। नहीं, मैं वो स्कूल नहीं हूं, वो बच्चा भी नहीं हूं मैं, वो गोजर भी नहीं हूं, न अमर हूं न चींटी हूं, मैं तो बस वो फटा हुआ टाट हूं जिस पे सब बैठे थे। मैं तो बस वो फटा हुआ टाट हूं।
क्या बात, क्या बात है, बेहतरीन।